तो मैं तो पिछले दो-तीन दिन से लगातार exit poll की पोल खोल कर रहा हूं। कल भी मैंने बताया था कि एग्जिट पोल के नतीजे सिर्फ और सिर्फ शेयर मार्केट को प्रभावित करने के लिए, प्रशासन तंत्र को प्रभावित करने के लिए, चुनाव आयोग को प्रभावित करने के लिए दिखाए गए थे। इसका वास्तविकता से कोई लेना देना नहीं है। पिछले तीन दिनों से मैं कह रहा हूं, कोई 400 पार दे रहा है, कोई 375 पार दे रहा है। क्या हुआ वो एग्जिट पोल का? तो इसलिए मैं तो अभी भी कहूंगा कि एक एक कार्यकर्ता इंडिया गठबंधन के काउंटिंग जहां पर हो रही है मतगणना केंद्रों पर, वहां डटे रहें, जमे रहें और जब तक अंतिम वोट की गणना न हो जाए तब तक पूरी मुस्तैदी से एक एक वोटों की गिनती कराएं, क्योंकि बहुत सारी सीटें ऐसी हैं जो मार्जिन बहुत कम मार्जिन है जहां पे, उसमें बीजेपी कोई उलटफेर न करने पाए, कोई घपला न करने पाए और इसलिए सबको मुस्तैदी से काउंटिंग करानी चाहिए और नतीजे मैं समझता हूं अंतिम तक इंडिया गठबंधन के पक्ष में आएंगे।